साइड, वाई एक्सिस की साइड, जेड एक्सिस की साइड, बट एक बार में एक ही एक्सिस इन्वॉल्व होगा। वही है क्या, स्ट्रेट लाइन के अलोंग मोशन। देखो अब दो एक्सिस भी किसी बच्चे को लग रहा होगा सर दो भी तो हो सकते हैं इन्वॉल्व, एक एक्स है एक वाई है और मोशन ऐसे हो सकता है। तो बेटा मैं इसको ऐसे नहीं लूँगा, मैं अपना एक्सिस यहीं सेट कर लूँगा, एक्स मैं इधर क्यों लूँगा, तो ऐसा ही होगा, ठीक है। हमेशा एक एक्सिस इन्वॉल्व रहेगा, तो उसी को बोलेंगे motion in a straight line. अब कुछ समझ आ गया होगा ये तो। अब बात आती है what is mechanics. सबसे पहले देख लेते हैं मैकेनिक्स क्या है, फिर धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे इसको। लिखा हुआ है mechanics is a study of cause and effect of motion of bodies. जैसे जैसे बॉडीज हैं उनके मोशंस को स्टडी करना और उनके पीछे कोज, क्या कोज है और उसके मोशन की वजह से क्या इफेक्ट्स आए, उन दोनों को स्टडी जो करे उसी को बोलेंगे मैकेनिक्स। कुछ बॉडीज हैं, कुछ बॉडीज हैं उनके मोशन की वजह से कोज एंड इफेक्ट, उनके मोशन का कोज और उनके मोशन होने की वजह से क्या इफेक्ट्स आएँगे सराउंडिंग्स पे या उस ऑब्जेक्ट पे, उसी को स्टडी करेंगे, that is called as mechanics. अब बॉडीज कौन सी होंगी, मोशन ऑफ बॉडीज। तो मैं आपको बोलता हूँ कि these bodies will be rigid bodies, rigid bodies. तो रिजिड बॉडीज से आपको क्या समझ आता है कि sir rigid bodies are what, कोई बताएगा मुझे what is rigid body, what is a rigid body?
So which have perfect shape, definite shape.
That has proper shape, बिल्कुल सही बात है। और कोई बताएगा? Bodies that has proper shape, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। बताओ रिजिड से, रिजिड से इन जनरल क्या समझ आ रहा है आपको कि रिजिड से इन जनरल क्या समझ आ रहा है? जैसे कुछ बच्चों ने मेरे को बोला था कि सर ठोस, ऐसा लग रहा है ठोस या मजबूत या कुछ that has some proper shape, fixed shape, ऐसा कुछ समझ आ रहा है। आ रहा है कुछ, क्लिक कर रहा है ये सब?
Yes, sir.
भाई, भाई रिजिड से देखो ऐसा नजर आएगा जैसे कोई पत्थर है, बहुत मजबूत चट्टान है, तो उसको बोलेंगे मजबूत या फिर रिजिड या फिर ठोस या सख्त, है ना। ये सब चीजें हम यूज कर सकते हैं रिजिड के लिए, रिजिड जैसे ही सुनते हैं। तो रिजिड का मतलब कुछ नहीं है, इससे घबराना नहीं है। मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि what is a rigid body. देखो आप कुछ एक रैंडम शेप की बॉडी इमेजिन कर लो, ठीक है। अब इसमें मैं आपको दो पॉइंट दे रहा हूँ, एक पॉइंट P1 दिया मैंने आपको, दूसरा कोई भी रैंडम पॉइंट P2 दे दिया। अब मैं ये कह रहा हूँ कि by definition of rigid body, अगर आप इसके बाहर से ये कोई भी फोर्सेस लगाओ, चाहे वो कंप्रेसिव यानी कि जो इसको दबाने वाले पिचकाने वाले फोर्स हो या इसको खींच के लंबा कर देने वाले फोर्स हो, तो मैं बाहर से लगा रहा हूँ F1, ठीक है। एक फोर्स इधर से F1 लग गया, उसी के बराबर मैग्नीट्यूड का दूसरी साइड से फोर्स F1 लग गया, ठीक है, दोनों साइड से F1 force लग गया। अब इस फोर्स की वजह से जो ये दो पॉइंट लिए गए मैंने, जो इसमें लिए मैंने अंदर इस बॉडी के, उन दोनों पॉइंट के बीच की दूरी जो है उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। अगर ये फोर्स लग रहा है बाहर से तो क्या करेगा ये फोर्स, ये इस बॉडी को पिचकाने की कोशिश करेगा, ठीक है? तो अगर बाहर वाले फोर्स से पिचक नहीं रही है या फिर ये दब नहीं रही है, दबेगी नहीं, पिचकेगी नहीं तो पॉइंट P1 और P2 के बीच की जो दूरी थी वो फिक्स रहने वाली है, उन उनके बीच में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर तो ऐसा हो रहा है this means it is a rigid body तो हम बोलेंगे कि we are talking about rigid body ठीक है, अब देखो, हमने आपको फोर्स के मैग्नीट्यूड के बारे में कुछ नहीं बोला, मैंने आपको फोर्स के मैग्नीट्यूड के बारे में कुछ नहीं बोला। तो आप ये देखो कि फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है, फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो कुछ भी हो सकता है। अगर मैं बोलूं इधर कि जो लेफ़्ट साइड वाला फोर्स है, ये मैंने बेटा इतना ज़्यादा हाई मैग्नीट्यूड का फोर्स लगा दिया, यानी कि लगभग 10 लाख न्यूटन, है ना, 10 लाख न्यूटन, इधर भी मैं 10 लाख न्यूटन लगा देता हूँ, इधर भी 10 लाख न्यूटन लगा दिया। तो अगर इतना हाई मैग्नीट्यूड का फोर्स लगेगा किसी आम आम बॉडी पे, यानी कि जो हमारे आसपास बॉडीज मिलती हैं, तो उसके साथ क्या होगा, उसका क्या बनेगा, उस बॉडी का बन जाएगा पापड़, भाई पिचक के एकदम पतली हो जाएगी ना ऐसे। जब आप इतना हैवी फोर्स लगा दोगे तो वो उसको बिल्कुल पिचका के थिन शीट में कन्वर्ट कर देगा इतना फोर्स। तो ये काफी हैवी फोर्स है, इतना फोर्स उसको पिचका के एक थिन शीट में कन्वर्ट कर देगा। लेकिन यही डेफिनेशन है रिजिड बॉडी की कि चाहे आप बाहर से कितना भी फोर्स लगाओ, आप बाहर से कितना भी फोर्स लगाओ, सर आपने दस, दस लाख न्यूटन ही लगाया, आप दस करोड़ दस अरब न्यूटन लगा दो, तब भी ये ऐसी बॉडी है जो जिसको कुछ नहीं होगा। Point P P one P two पापड़ बनना तो छोड़ो, थिन शीट तो छोड़ो, point P one P two में कोई डिफरेंस ही नहीं आएगा। यानी कि ये बॉडी जस्ट थोड़ी सी भी डिफॉर्म नहीं होगी, इसकी जो शेप है वो इंटैक्ट रहने वाली है, एज it is shape रहेगी, एज it is उसका इंटीग्रेशन सब जो उसका पार्टिकल्स है ना, जैसे इसमें तो बहुत सारे पार्टिकल होंगे, एक भी पार्टिकल दूसरे के हिसाब से पोजीशन चेंज नहीं करने वाला, बाहर से कितना भी फोर्स आए। तो this is the concept of rigid body. तो आप मेरे को बताओ कि प्रैक्टिकल लाइफ में, एक्चुअल लाइफ में क्या रिजिड बॉडीज एग्जिस्ट कर सकती हैं या होती हैं? ऐसी कोई बॉडी आपने देखी है कि जिसपे कितना भी फोर्स लगाओ वो चेंज नहीं हो रही है? बताओ बेटा, क्या रियल लाइफ में ऐसी बॉडीज एग्जिस्ट करती हैं, या आपको लगता है कि ऐसी चीजें एग्जिस्ट कर सकती है जिसपे आप बाहर से जितना मर्जी फोर्स लगाओ बट वो शेप चेंज नहीं हो रही, टूट नहीं रही है, फूट नहीं रही है, कुछ नहीं हो रहा? बोलो भाई बोलो।
No sir.
अब अब देखो, अब वो सीन नहीं चलेगा अब तुम्हारा कि सर 11 बजे क्लास है, अब हम बोलेंगे नहीं, अब सबको बोलना पड़ेगा, अब सब लोगों को इंटरेक्ट करना पड़ेगा और हम ये हैबिट बनाएँगे, ठीक है यार, तुम्हें भी मजा आएगा पढ़ने में, ज्यादा रिस्पॉन्स दोगे, ज्यादा अच्छे से पढ़ोगे, मजा भी आएगा।
No sir.
नहीं तो पढ़ना तो बोरिंग ही है ना, पढ़ना है कोई किसको अच्छा लगता है, पढ़ना किसी को अच्छा नहीं लगता, पढ़ना इज़ ए बोरिंग टास्क, ये बहुत सत्य सत्य वचन है, है ना?
Yes sir.
Yes, sir.
ना, सबसे अच्छी चीज़ क्या है भाई, इतनी सर्दी है, मस्त एकदम जाओ रजाई में, गरम गरम रजाई में बढ़िया दूध पियो और सो जाओ, सबसे बेस्ट चीज़ है वो, ठीक है।
Yes.
But somehow we have to study, हमें कुछ ना कुछ करके पढ़ना पड़ेगा। तो क्यों मैं आपको ये थोड़ी बोलूँगा कि यार पढ़ने से अच्छा पढ़ना भाई किसी को अच्छा नहीं लगता, सीधी बात है। अपना वो अश्नीर ग्रोवर वाला सीन है कि भाई <laughs> दोगली बात नहीं करेंगे, सीधी बात ये है कि पढ़ना ना किसी को अच्छा लगता है ना पढ़ाना अच्छा लगता है, ठीक है। पढ़ाना फिर भी अच्छा लग सकता है, जैसे मान लो थोड़ा बहुत मेरे को लगता है, लेकिन पढ़ाना फिर भी थोड़ा बहुत अच्छा लग सकता है, बट पढ़ना किसी को अच्छा नहीं लगता। तो this is the harsh truth, but we have to study भाई, वो तो करना ही पड़ेगा क्योंकि सब कर रहे हैं तो हमें भी करना पड़ेगा, just for some better life in the future. तो उसी के लिए आप लोगों को सीधा टेक्निक बताता हूँ कि we just have to interact during the class. जब तक आप इंटरेक्शन नहीं करोगे तो थोड़ा सा ऐसा रहेगा कि वो एक स्टेप नहीं बिल्डअप हो पाएगा और फिर आपको थोड़े थोड़ा ना धीरे धीरे ये प्रॉब्लमेटिक लगने लगेगी क्लास की, सर छोड़ दो सर, अब मत पढ़ाओ सर, अब नहीं हो पा रहा सर, ये सब चीजें आएँगी। तो वो चीजें कम से कम आए अंदर से, तो at least yes sir no sir बोलते रहो। कुछ बच्चे जो आंसर दे पाए वो आंसर दो। तो जैसे जैसे आप आंसर दोगे तो आप आंसर देने वाले स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ने लगेगी, और जब आपको लगेगा कि I have contributed something into the class, या मैंने उस क्वेश्चन का आंसर दिया, या मैंने सर ने डाउट पूछा मैंने आंसर दिया, तो आपका ना कनेक्शन बिल्डअप हो जाएगा क्लास से। आपको ये लगेगा कि चलो सर की क्लास है, मैं जाऊँगा मैं आंसर दूँगी, या मैं जाऊँगी मैं आंसर दूँगी, या मैं कुछ सीख के आऊँगी, या फिर सर कुछ क्वेश्चंस कराएँगे चलो देखते हैं क्या होता है। तो वो क्यूरियोसिटी आपको थोड़ा-थोड़ा क्लास में बैठाएगी, थोड़ा अच्छा लगेगा, और जो एक घंटा पढ़ रहे हैं हम उसमें आप मैक्सिमम टाइम अटेंशन से सुन पाओगे। तो अभी देखो 10 बजे तक का time is not so late, 11 बजे तो मैं भी समझता हूँ कि यार नींद आने लगती है, बट 10 बजे तक का अब हो गया है। अभी आप सब लोग इंटरेक्ट करेंगे, सब लोग आंसर देंगे, तब तक नहीं दोगे, नहीं इंटरेक्ट करोगे, मैं आगे नहीं बढ़ूँगा, क्योंकि मेरे पास अभी 5 बैचेज हैं। सिर्फ जो 10 से 11 वाला बैच था ना, उसी में इंटरेक्शन कम था, तो अभी इसलिए हम लोगों ने टाइम उसका चेंज कर दिया है ताकि आप सब लोग मस्त बिंदास होकर इंटरेक्ट कर पाओ, आंसर्स दे पाओ, तभी मैं आगे बढ़ाऊँगा सिलेबस को, चाहे 2 दिन और स्लो हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। तो अब बताओ कितने बच्चों को हैंड रेज करना है, ठीक है, यस नो बाद में बुलवाएँगे। जितने बच्चों को ये लगता है कि रिजिड बॉडीज रियल लाइफ में एग्जिस्ट करती हैं, या ऐसी चीजें, ऐसी बॉडीज होती हैं, ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिन पे बाहर से कितना भी फोर्स लगाओ उनमें तनिक भर भी थोड़ा सा भी डिफॉर्मेशन नहीं आएगा, करो हैंड रेज जिनको ऐसा लगता है ऐसी चीजें एग्जिस्ट करती है। ठीक है, अब वो बच्चे हैंड रेज करो जिनको लगता है कि सर ऐसी बॉडीज एग्जिस्ट नहीं कर सकती, कि उस पर आप जितना मर्जी फोर्स लगाओ बट उसमें कुछ हो ही नहीं रहा है।
हम्म। ठीक है, अब आया ना मजा, पंद्रह सोलह बच्चे इधर आ गए, आठ दस बच्चे वहां ठीक है, अब देखो इंटरेक्शन बढ़ेगा तो आप लोगों को लगेगा कि हाँ यार मैंने इसके लिए ऑप्ट किया। अब मैं आपको आंसर बता देता हूँ पहले सीधा सीधा। रिजिड बॉडीज केवल एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, ठीक है, ये सिर्फ एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, रियल लाइफ में ऐसी बॉडीज एग्जिस्ट नहीं कर सकती। भाई आप बोलोगे कि सर एक चट्टान है, फॉर एग्जांपल एक चट्टान को मैं मान लेता हूँ, या फिर टाइटेनियम ब्लॉक है ना, titanium is a very hard metal, वो आप मैं मान लेता हूँ कि एक टाइटेनियम ब्लॉक है, या फिर टाइटेनियम जिनको नहीं पता आप मानो कि एक आयरन का ब्लॉक है, ठीक है, वो काफी ठोस होता है, काफी स्ट्रोंग होता है, काफी रिजिड होता है, उसकी शेप वो मेंटेन काफी इंटीग्रिटी उसकी अच्छी होती है शेप की। क्यों? क्योंकि मैं उस पर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ फोर्स लगा रहा हूँ तब भी वो डिफॉर्म नहीं हो रहा। बट क्या ऐसा है कि उसमें मैं कितना भी फोर्स लगाऊं तो डिफॉर्म नहीं होगा? आप मैं आप बोलोगे सर एक लाख न्यूटन पे नहीं हो रहा डिफॉर्म, मैं बोलूंगा बेटा मैं दस लाख लगाऊंगा, दस पे नहीं हो रहा मैं एक करोड़ न्यूटन लगाऊंगा, एक करोड़ पे नहीं हो रहा तो मैं एक अरब न्यूटन लगाऊंगा, मैं फोर्स बढ़ाता जाऊंगा जब तक वो डिफॉर्म नहीं होगा। तो रियल लाइफ में कोई ऐसी बॉडी एग्जिस्ट नहीं करती जिसपे आप कितना भी फोर्स लगाओ। देखो इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे फोर्स जो है ना उस पर कोई लिमिटेशन ही नहीं है, you can exert as much amount of force as you like. तो डिफॉर्मेशन क्या, स्लाइटेस्ट ऑफ द डिफॉर्मेशन, मैं तो ये बोल रहा हूं कि ये जो दूरी है ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है। अगर इसमें थोड़ा सा भी चेंज आ गया, यानी डेल्टा एक्स के बराबर भी, डेल्टा एक्स थोड़ी छोटी अमाउंट है, अगर उतना भी चेंज आ गया तो रिजिड नहीं है। अब उतना चेंज तो उठाने भर से आ जाता है। जैसे ये फोन है ना, अभी आपको दिख नहीं रहा कि ये डिफॉर्मेशन आ रही है, बट जैसे मैंने इसको यहाँ से पकड़ रखा है तो इसमें थोड़ा सा तो डिफॉर्मेशन आ ही रखा होगा, ऊपर से थोड़ा एलोंगेट हो रखा होगा, नीचे से थोड़ा कंप्रेस कर रखा होगा, वो चेंजेस विजिबल नहीं है, वो चेंजेस विजिबल नहीं है, but still the deformations are there. कौन से लेवल पे? हमने दो लेवल पढ़े थे when we were studying physical world, level पढ़े थे, एक तो माइक्रोस्कोपिक और एक मैक्रोस्कोपिक। माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जब देखोगे, जब आप माइक्रोस्कोप लगा के देखोगे, एटॉमिक स्केल पे जाकर देखोगे, तो आपको नजर आएगा कि यहाँ पे डिफॉर्मेशन ऑलरेडी है। ऑल्दो ये एप्लीकेशन बेसिस के लिए रिजिड है, आपको लग रहा है कि रिजिड है, बट डिफॉर्मेशन है यहाँ पे, ठीक है। कैसे देखो, ये दूसरा फोन है, ठीक है, इसको मैं मोड़ू तो ये मुड़ता हुआ आपको नजर भी आ जाएगा, देखो शायद नहीं नजर आ रहा होगा बट मुड़ गया है ये, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, जब ज्यादा फोर्स लगाओगे तो डिफॉर्म हो ही रहा है, बट उठाने से ऐसे तब भी डिफॉर्मेशन आ रहा है माइक्रोस्कोपिक स्केल पे। तो फोर्स लगाना तो छोड़ो, उसको सपोर्ट करने से ही डिफॉर्मेशन आ रहे हैं। तो यहाँ पे टोटली थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, रिजिड बॉडी रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करती है। बट कुछ कुछ चीजें अप्रोक्सीमेट रिजिड बॉडीज होती है, यानी रिजिड बॉडीज जैसा बिहेव करती हैं।
वो क्या होंगी कि जो एप्लीकेशन, जिस एप्लीकेशन के लिए मैंने उस बॉडी को बनाया है, जिस एप्लीकेशन के लिए उस ऑब्जेक्ट को बनाया है, उस एप्लीकेशन के ड्यूरेशन में वो डिफॉर्म नहीं होगी। उस एप्लीकेशन के दौरान वो अपनी शेप को रिटेन करेगी। जैसे ये पेंसिल है, इससे मैं लिखता हूँ आपको पढ़ाने के लिए। अब ये डिफॉर्म थोड़ी कर रही है, ये इस लिखने वाले एप्लीकेशन के लिए, इसको बनाया क्या गया लिखने के लिए बनाया गया। तब तक मैं इससे लिखूँगा तब तक तो ये डिफॉर्म नहीं होगी। तो इस पर्टिकुलर उपयोग के लिए, इस एप्लीकेशन के लिए ये एक रिजिड बॉडी के जैसा काम कर रही है। अब मैं इसको बोलूं कि सर, कि मैं बोलता हूँ कि इसको मैं पकड़ के ऐसे तोड़ने लगूं या कुछ और एप्लीकेशन करने लगूं इससे, तो फिर ये टूट जाएगी। तो वहाँ पे ये रिजिडिटी खो देगी अपनी, यानी कि फिर ये वहाँ पर as a rigid body behave नहीं करेगी। सिमिलरली फोन है, फोन को आपने थोड़ा सख्त बनाया है ताकि ये जेब में डले तो भी खराब ना हो, आप इसको मोड़ो तो भी खराब ना हो। तो चीजें क्या है, ये फोन आपका रिजिड है for as far as you are using it as a phone. जब तक आप इसको फोन के जैसे यूज कर रहे हो तो ये एक रिजिड बॉडी है। एग्जाम्पल है पेपर का, तो पेपर क्या है, पेपर नहीं है रिजिड बॉडी, ये मूव कर रहा है, ये अपनी शेप को खो दे रहा है छोटे से एप्लीकेशन के लिए। तो ये चीजें ऐसे ही काम करती है बेटा। जैसे एप्लीकेशन उस हिसाब से ऑब्जेक्ट की rigidity, but during the application अगर उसके बॉडीज में कोई एप्रिशिएबल चेंजेस नहीं आ रहे, एप्रिशिएबल डिफॉर्मेशंस नहीं आ रहे हैं, विजिबल डिफॉर्मेशंस नहीं आ रहे, या फिर इतने लेवल के डिफॉर्मेशन नहीं आ रहे कि वो उस एप्लीकेशन के लिए फेल हो जाए ऑब्जेक्ट, तो उसको हम बोलेंगे it is approximate rigid body. Mechanics के अंदर रिजिड बॉडीज की बात क्यों आई, क्योंकि जब तक हम मैकेनिक्स, ये सॉलिड मैकेनिक्स, यानी जिसके अंदर बोलते हैं अपन लोग मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स या मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, जब तक वो चैप्टर नहीं आएगा उससे पहले जितना भी कंसेप्ट चलेगा, motion in one dimension, motion in two D, और बाकी रोटेशनल मैकेनिक्स पूरा रोटेशन, फिर ग्रेविटेशन, ठीक है, फिर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन, फिर पूरा फ्रिक्शन, जब तक ये सब चीजें चलेंगी तब तक हमारा क्या चलेगा, we are dealing with nothing but rigid bodies, क्योंकि उनके शेप में डिफॉर्मेशंस के लिए हम लोग कंसर्न नहीं है, और जो भी क्वेश्चंस आएँगे, जो भी कंसेप्ट आएँगे, वहाँ पे बॉडी आपकी शेप चेंज नहीं करेगी, बॉडी उसी शेप को रिटेन करेगी। आप चाहे उसको घुमा दो, चाहे उसको रगड़ दो, चाहे घिस दो, चाहे गिरा दो, बॉडी की शेप चेंज नहीं होगी। तो शेप चेंज नहीं हो रही अपने एप्लीकेशन में, this means for that particular application वो क्या है, रिजिड बॉडी। एग्जाम्पल मैं अगर आपको देने लगूं, मैं बोलता हूँ बेटा इस पे फोर्स एफ लगा इधर, यानी हंड्रेड न्यूटन लगाया, और इधर लगाया फिफ्टी न्यूटन, ठीक है। तो मैं बताता हूँ कि इस पे नेट फोर्स क्या है। अब इस नेट फोर्स में आप ये नहीं करोगे कि सर ये इस फोर्स और इस फोर्स की वजह से थोड़ी डिफॉर्म ऐसे हो जाएगी, थोड़ी पिचक गई ऐसे, यही हुआ ना, पिचकने वाला कंसेप्ट नहीं आएगा as far as we are dealing with mechanics, ठीक है। तो इसीलिए हम रिजिड बॉडीज का एक कंसेप्ट, थ्योरेटिकल कंसेप्ट इन्वेंट करते हैं और उसके हिसाब से देखते हैं कि हमारे एप्लीकेशन के अंदर बॉडीज डिफॉर्म नहीं हो रही, this means they are approximate rigid bodies as far as our physics is concern, ठीक है। रिनाक्षी बेटा आपका डाउट है क्या?
ठीक है, अब इस मैकेनिक्स में दो पार्ट आ जाते हैं। पहला आ गया काइनेमेटिक्स। काइनेमेटिक्स का मतलब है क्या? Branch of mechanics which is only concerned about effects, कि जो इफेक्ट्स है, इफेक्ट्स किस पे? मोशन पैरामीटर्स पे। भाई हम बात कर रहे हैं मोशन की, तो मोशन पैरामीटर यानी कि वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, डिस्प्लेसमेंट, पोजीशन, इन सब पे जो इफेक्ट आएगा, सिर्फ उस इफेक्ट के बारे में अगर कंसर्न्ड है तो it is called as kinematics. अगर कोज के बारे में भी क्या हो सकता है, cause, cause of a motion, अगर कोज ऑफ अ मोशन के बारे में भी कंसर्न है तो वो बोलते हैं डायनेमिक्स। अब कोज ऑफ मोशन सिर्फ एक ही चीज हो सकती है जिसको बोलते हैं फोर्स। जब किसी रिजिड बॉडी पे या किसी भी बॉडी पे एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स लगेगा, एक्सटर्नल और अनबैलेंस्ड का मतलब है क्या कि ये रिजिड बॉडी है, रिजिड बॉडी मास बोलो इसको कुछ भी बोलो बट रिजिड है, ठीक है। इस पे फोर्स लगाया मैंने, राइट साइड से लगाया हंड्रेड न्यूटन, लेफ्ट साइड से भी बिल्कुल उसके अपोजिट लगा दिया हंड्रेड न्यूटन। तो क्या ये दोनों फोर्स मिलके इसको, इसके अंदर कोई वेलोसिटी या डिस्प्लेसमेंट ला सकते हैं? इसको एक एक जगह से दूसरी जगह खिसका सकते हैं?
No sir.
नहीं खिसकाएँगे, क्योंकि ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, because they are not unbalanced, they are balanced in nature. क्यों? हंड्रेड न्यूटन इधर से लगाया, हंड्रेड इधर से लगा दिया तो बैलेंस आउट हो गया, यानी एक दूसरे को काट रहे हैं ये, they will not create any motion in this body. Motion parameter, कोई भी मोशन पैरामीटर इन दोनों फोर्सेस के एप्लीकेशन की वजह से चेंज होने वाला नहीं है। चाहे वो मोशन पैरामीटर क्या होगा, सबसे बेसिक मोशन पैरामीटर हो सकता है कि उसको, उसकी पोजीशन चेंज कर दी, भाई नहीं होगा पोजीशन, ना उसमें डिस्प्लेसमेंट आएगा ना पोजीशन चेंज होगा। अगर पोजीशन चेंज नहीं हो रही तो वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। तो आप लोगों को थोड़ा थोड़ा आइडिया होगा, इसलिए मैं टर्म्स यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये अनबैलेंस नहीं आए। अगर मैं बोल देता कि जो राइट साइड में जो फोर्स लगा है बेटा, वो राइट साइड वाला फोर्स जो है दैट is 200 Newton, अगर ये राइट साइड वाला फोर्स जो है ये 200 न्यूटन है, कुछ तो गड़बड़ हो रही है भाई इसमें, मेरी पेंसिल की बैटरी खत्म हो गई क्या? एक सेकंड का टाइम दो यार। तो जो राइट साइड में अगर मैं फोर्स जो था 100 न्यूटन का उसको मैं लगा दूं, देखो ये था रिजिड बॉडी, अब इसमें जो राइट साइड में फोर्स था वो 100 की बजाय 200 न्यूटन आ गया और लेफ्ट साइड का फोर्स था वो 100 न्यूटन रहा। तो क्या ये फोर्सेस इसमें मोशन पैरामीटर जनरेट करेंगे? करेंगे, क्योंकि एक दस सौ न्यूटन था और 200 था, 200 को 100 न्यूटन वाला फोर्स कंप्लीटली कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा, तो ये अनबैलेंस्ड है, these forces are unbalanced in nature. तो जब बाहर से अनबैलेंस्ड एक्सटर्नल फोर्स लगेगा, विद इन द बॉडीज क्या हो सकते हैं, विद इन द बॉडीज जो फोर्सेज हैं वो होंगे स्ट्रेसेस, स्ट्रेन्स, उनकी बात हम करेंगे मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर के अंदर। उससे पहले बाहर के फोर्सेस की बात करते हैं। किसी भी बॉडी पे बाहर से फोर्सेस लग रहे हैं, यानी कि दे आर एक्सटर्नल फोर्सेस, और उनका अनबैलेंस्ड होना जरूरी है। अनबैलेंस्ड नहीं होंगे तो they will not create any motion in the object. तो मोशन क्रिएट करने के लिए it has to be unbalanced as well as external force, ठीक। तो अनबैलेंस्ड एक्सटर्नल फोर्स क्या होगा? Cause of motion. अगर हम कंसर्न्ड हैं इन सब फोर्सेस के बारे में भी, तो वो बात हो रही है, उसको कहते हैं डायनामिक्स, ठीक है। अब किसी को डाउट है तो बताओ भाई, ठीक है, इसमें क्या ही डाउट होगा।
No sir.
अब बात करते हैं मोशन और रेस्ट। मोशन की बात और रेस्ट की बात, तो बताओ एक बार मोशन क्या होता है, रेस्ट क्या होता है। कितने बच्चे, चलो मैं बताता हूँ मोशन क्या है, रेस्ट क्या है, फिर मैं कुछ क्वेश्चन पूछूँगा। If an object is changing its position with respect to its surrounding with time, then it is called as motion. और दूसरा उसके opposite, if an object is not changing its position with respect to surrounding with time, तो it is at rest. मतलब क्या हुआ कि अगर कोई ऑब्जेक्ट अपने आसपास की चीजों के हिसाब से अपनी पोजीशन बदल रहा है जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, तो उसको बोलेंगे कि मोशन है, वो हिल रहा है, डुल रहा है, अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, this means कि मोशन है।
सर जब
उसके जस्ट उल्टा, अगर कोई object if it is not changing its position with respect to time, जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है तो हमारी पोजीशन चेंज नहीं हो रही with respect to our surrounding, हमारे आसपास की चीजों के हिसाब से, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इट इज एट रेस्ट। तो ऑब्जेक्ट हमारा कहाँ है? रेस्ट पे, ठीक है। दोनों चीजें समझ आई। अब मुझे बताओ कितने बच्चों आपको ऐसा लग रहा है कि यू आर एट रेस्ट, आपको ऐसा कितने बच्चों को लग रहा है कि हम रेस्ट पे हैं अभी? हैंड रेज करो जिन जिनको जो रेस्ट के समर्थन में है कि उनको ये लग रहा है कि sir we are, since we are sitting at a place, हम एक जगह पे बैठे हुए हैं और हम अपने आसपास की चीजों के हिसाब से पोजीशन चेंज नहीं कर रहे, टेबल है, चेयर है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, फोन है, उनके हिसाब से हमारी पोजीशन चेंज नहीं हो रही, ठीक है, थोड़ा बहुत हिल रहे उसको नहीं कंसिडर करेंगे, बट ओवरऑल हमारी पोजीशन चेंज नहीं हो रही है उस पॉइंट से, तो this means कि वी आर एट रेस्ट। कितने बच्चों को लगता है कि सर हम रेस्ट पे हैं अभी? शाबाश, ठीक है। अब देखो 23, 24 काफी अच्छी बात है, देखो आप लोग इंटरेक्ट कर रहे हो तो अब मजा आएगा क्लास में ना, क्वेश्चंस आएँगे और क्विजेज, जब आप इंटरेक्ट करोगे तो हम क्विजेज भी रखेंगे यार क्लास में, हमें क्या दिक्कत है, हम तो आपको पढ़ाने के लिए हैं। अब देखो ठीक है 24 बच्चे, अभी ये नहीं है कि जिन्होंने अभी वोट किया वो दोबारा वोट नहीं कर सकते, जिनको दूसरा अपोजिट आंसर भी समझ आता है तो भी वोट करेंगे, ठीक है। अब मैं बोलता हूं कि सर क्योंकि हम अर्थ पे हैं, अर्थ अपने एक्सिस पे रोटेट कर रही है, as well as earth is revolving around the sun, as well as sun is having some motion into the Milky Way galaxy, as well as Milky Way galaxy is having some motion with respect to other galaxies. और दूसरा बात क्या कि सर हमने पढ़ा है कि बिग बैंग थ्योरी थी, बिग बैंग हुआ, उसके बाद से जितने भी स्टार्स हैं, एक्स्ट्रा गैलेक्टिक बॉडीज है, हमारी गैलेक्सी से बाहर की बॉडीज, हमारी इंट्रा गैलेक्टिक बॉडीज, ये सब चीजें क्या कर रही हैं, they are continuously expanding, वो एक दूसरे से लगातार दूर जाती रह रही है। जब से बिग बैंग हुआ है तब से सारी की सारी चीजें एक दूसरे से दूर जाती जा रही है, यानी कि इन अदर टर्म्स कि यूनिवर्स is continuously expanding. तो आपको ये लग रहा है तो सर जब इतने सारे मोशन हो रहे हैं तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि हम रेस्ट पे हैं? तो हम, मैं बोलता हूँ कि I am at motion. क्यों? क्योंकि मैं अर्थ पे हूँ, earth itself is in motion. तो जब अर्थ ही मोशन में है तो I am the part of earth, तो मैं भी मोशन में हूँ। कितने बच्चों को ये लगता है कि इस हिसाब से हम मोशन में हैं? जिन्होंने रेस्ट के लिए हाथ खड़ा किया था वो भी कर सकते हो इसमें, क्योंकि ये लॉजिक भी तो हो सकता है ना, दोनों चीजें सही भी हो सकती है। तो कितने बच्चों को मेरा ये सेकंड पॉइंट अच्छा लगा कि सर क्योंकि हम अर्थ के साथ मोशन में हैं तो इसलिए हम अभी भी मोशन में हैं। ठीक है, तो देखो जिन बच्चों ने दोनों पॉइंट के लिए हैंड रेज किया है उनको बात आधी समझ में आ गई होगी। अब हम डिस्कस करते हैं, दोनों के दोनों सही है, मोशन में हो ये बात भी सही है, रेस्ट पे हो ये बात भी सही है। चलो, जिन बच्चों को, जिन बच्चों ने पहली बार हाँ किया था उनको ऐसा लग रहा हो कि सर देखो मैं ऐसे बैठा हूँ मासूम तरीके से, मैं अपने डिस्प्ले देख रहा हूँ जिसपे आपकी शक्ल आ रही है बेकार सी, तो आप जो है पढ़ा रहे हो। अब मुझे लग रहा है कि मैं जो मेरे आसपास की चीजें हैं, वॉल है, लैपटॉप है या फिर फोन है और टेबल है, इन सब के हिसाब से मेरी पोजीशन वही है, फिक्स्ड है, और मैं इस नजरिए से आपको देख रहा हूँ, तो this means I am at rest, मैं रेस्ट पे हूँ। उन्होंने ये सोचा। ठीक, अब दूसरी बात करते हैं। फिर जिन बच्चों को लगा था कि सर अर्थ जो है वो इटसेल्फ उसकी जो टिल्टेड एक्सिस है, कितना होता है टिल्ट, 23 पॉइंट समथिंग ना, साढ़े तेईस डिग्री का एंगल शायद ऐसा ही होता है, 23 पॉइंट, इस एक्सिस पे टिल्टेड है, यहाँ पे कंटिन्यूअसली रोटेट कर रही है, उसके बाद सन है उसके चारों तरफ ये रेवोल्यूशन भी कर रही है, तो सारे के सारे मोशन है और मैं इस अर्थ पे ही बैठ के पढ़ रहा हूँ, तो this means अब मैं ऐसे देख रहा हूँ, सन को देख रहा हूँ, फिर अर्थ को देख रहा हूँ, तो सर नहीं ये तो बात जमी नहीं कुछ, तो मैं क्या हूँ, मैं मोशन में हूँ। तो कुछ बच्चों का लॉजिक ये होगा कि सर मैं मोशन में हूँ। तो मिला के बातें आ गई समझ में कि सर हम रेस्ट पे भी हैं और हम मोशन में भी हैं, दोनों बात क्लियर हुई। तो इनसे हमारे पास कंक्लूजन क्या आया कि एवरीथिंग is moving, सब कुछ मूव कर रहा है क्योंकि यूनिवर्स इटसेल्फ is expanding. तो क्या बात हुई, फिर बात हो गई कि सर एवरीथिंग is moving तो हम लोग मोशन में हैं, और जो मोशन और रेस्ट है वो कंबाइंड प्रॉपर्टी किसकी है, ऑब्जर्वर और ऑब्जेक्ट की। ऑब्जेक्ट तो है जो मोशन में है या रेस्ट पे है, और ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर क्या है, हमारा देखने का नजरिया कि हम उसको किस नजरिए से देख रहे हैं, हम उसको किस पॉइंट ऑफ उससे देख रहे हैं, व्यू पॉइंट से। जिस व्यू पॉइंट से देखेंगे उस हिसाब से हमें या तो वो रेस्ट में नजर आएगा या फिर हमें मोशन में नजर आएगा। दूसरी बात ये क्लियर हुई कि there is nothing called as absolute motion and absolute rest. Absolute motion और एब्सोल्यूट रेस्ट जैसी कोई चीज नहीं होती है। क्यों? अभी देखा भाई, हम मोशन में भी है, हम रेस्ट में भी है, तो हम ये कह ही नहीं सकते कि मैं बोल दूँ कि मैं रेस्ट पे हूँ या फिर मैं मोशन में हूँ। तो एब्सोल्यूट रेस्ट और एब्सोल्यूट जैसी कोई चीज नहीं होती। फिर होती क्या है? There is something called as relative motion and relative rest. Relative motion and relative rest, ये हमारी होगी, जो चीजें एग्जिस्ट करेंगी, ठीक है। कितने बच्चे आए भाई अभी, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि absolute motion and absolute rest जैसी कोई चीज नहीं होती, there is something called as relative motion and relative rest. तो अब जैसे आपने, मैंने आपको पहले शुरू में टर्म्स यूज किए थे कि मोशन एंड रेस्ट, तो आपने बोला कि कुछ बच्चों ने बोला सर मैं मोशन में हूँ, कुछ ने बोला रेस्ट में हूँ। तो अब आप लोगों के जो बोलोगे उसके कंप्लीट सेंटेंसेस में रख रहा हूँ जो Physics के प्रोस्पेक्टिव से पूरे कंप्लीट होंगे, ध्यान से सुनना। पहले रेस्ट वालों का दे रहा हूँ कि sir since I am not changing my position with respect to my immediate surroundings, मेरी पोजीशन मेरे निकटतम जो सराउंडिंग्स है, मेरे आसपास की जो चीजें हैं उनके हिसाब से चेंज नहीं हो रही, therefore I am in relative rest with my nearest surroundings, मैं अपनी निकटतम सराउंडिंग्स के प्रोस्पेक्टिव से रिलेटिव रेस्ट में हूँ। तो ये बात कंप्लीट हो गई। जो बच्चे बोल रहे थे कि सर मोशन में, since sir I am changing my position with respect to earth या I am on earth, तो earth itself is changing its position with respect to extra galactic bodies या फिर एक्स्ट्रा सोलर सिस्टम में जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं उनसे we are changing, uh, earth is changing its position, so I am changing uh, my position relative to sun या relative to moon या फिर relative to some other, uh, other heavenly bodies in the universe, तो I am in the state of relative motion with all those objects. यहाँ पे क्या था रिलेटिव मोशन, इधर था रिलेटिव रेस्ट। तो ये दोनों बातें कंप्लीटली Physics के नजरिए से पूरी हो गई। रिलेटिव रेस्ट पे थे आप कहाँ, नियरेस्ट सराउंडिंग से, रिलेटिव मोशन में हो आप अगर बाहर देखते हो थोड़ा नजरिया बढ़ा के, ठीक। तो ये हो गया रिलेटिव रेस्ट और मोशन। अब अगर थोड़ा इजी तरीके से देखो तो देखो एक, एक लड़का आपको नजर आएगा, ये लड़का बैठा हुआ है कहाँ पे,
पेड़ के नीचे।
पेड़ के नीचे।
हाँ पेड़ पे नीचे, लेकिन अटक रहा है वीडियो, कुछ इशू आ रहा है क्या? हाँ देखो देखो, अब देखो ये लड़का बैठा हुआ है पेड़ के नीचे, अब ये देखेगा बस को और पेड़ को, ठीक है, हम फील करेंगे बस इसको, इसके सामने चली गई राइट साइड में, तो ये क्या बोलेगा, sir I have seen the bus changing its position with respect to tree, कि ट्री के हिसाब से बस अपनी पोजीशन चेंज कर रही है, therefore the bus is in relative motion with respect to tree, जो कि वो बस ट्री के रिस्पेक्ट में रिलेटिव मोशन में है।
Yes sir.
दूसरी चीज बोल सकता है कि sir since the bus is moving on the ground, तो bus is changing its position with respect to ground, therefore the bus is in relative motion with respect to ground. तीसरी बात ये बोल सकता है कि sir since the bus itself is changing position with respect to me, तो मेरे हिसाब से ही पोजीशन चेंज कर रही है, तो it is in relative motion with respect to me.
तो अलग अलग फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस अलग अलग उसने नज़रिया लिया। एक तो ट्री को ले लिया तो ट्री के हिसाब से मोशन में थी, ग्राउंड को लिया तो ग्राउंड के हिसाब से भी मोशन में थी, खुद को लिया तो खुद के हिसाब से भी मोशन में थी, ठीक है। अब फिर ये बच्चा बैठ गया बस के ऊपर, ठीक है, ये बच्चा जाके बैठ गया बस के ऊपर। अब देखो ये बस के साथ साथ मूव कर गया, ये बस के साथ साथ मूव कर गया। अब अगर ये देखता है ट्री को और बस को, तो ये बोलेगा कि since tree is changing its position with respect to bus तो ट्री is in motion, या फिर बोल सकता है कि bus is in motion with respect to tree तो बस is in motion. दूसरा ये अगर खुद यहाँ पे है और ये सीधा बस को देखता है, अगर ये बस को देख रहा है अपने हिसाब से, तो ये बस की और इसकी पोजीशन आपस में चेंज नहीं हो रही, तो they are in relative rest. फिर ये बोलेगा sir since the bus is not changing its position with respect to me, so I am in state of relative rest with respect to bus, कि मैं रिलेटिव रेस्ट में हूँ विद रिस्पेक्ट टू बस। अब रिलेटिव में कुछ नहीं है, रिलेटिव में घबराएँगे नहीं, किसी बच्चे को ऐसा लगे कि सर ये रिलेटिव रिलेटिव क्या है, रिलेटिव का मतलब है इन रिलेशन टू, कि किसी के हिसाब से, किसके हिसाब से, खुद के हिसाब से, बस चेंज नहीं हो रही पोजीशन तो रिलेटिव रेस्ट, बस की पोजीशन चेंज हो रही है तो रिलेटिव मोशन आ गया, ठीक है। तो ये चीजें इसने देख ली। अब आपको नजरिया समझ में आया होगा इस बच्चे का कि जैसे जैसे ये देख रहा है किसके हिसाब में, ग्राउंड के हिसाब में देख रहा है, कभी ट्री के हिसाब में देख रहा है, कभी देख रहा है खुद के हिसाब में। तो जब ये अलग अलग चीजों के हिसाब से देख रहा है बस को, तो उसको नजर आ रहा है कि या तो यार पोजीशन चेंज कर रही है या फिर ये पोजीशन नहीं चेंज कर रही है, राइट। तो आपको समझ आ गया। तो इसने अलग अलग नजरिए यूज किए, ये सारी बातें मैंने यहाँ लिख दी है शॉर्ट टर्म्स में। फिर मोशन is relative, ये हमारी बात यहाँ से साबित हुई कि मोशन रिलेटिव टर्म है। अब बात आती है एक नई चीज, frame of reference. Frame of reference क्या होता है? कुछ नहीं होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, सीधा सीधा जो मैंने आपको बताए तीन नजरिए इस बच्चे के, वही है फ्रेम ऑफ रेफरेंस। यहाँ पे ट्री के हिसाब से देखा तो ट्री को ले लिया फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ग्राउंड के हिसाब से देखा तो ग्राउंड को ले लिया फ्रेम ऑफ रेफरेंस, खुद के हिसाब से देखा तो ये भाई साहब खुद हो गए फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है। तो जिसके नजरिए में यानी जिसके रिस्पेक्ट से हम देखना चाहते हैं किसी ऑब्जेक्ट के मोशन या रेस्ट के स्टेट को, तो that is nothing but our frame of reference. जिसके भी नजरिए से, जिसके रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, वही हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो जा सकता है। तो इसी का एक फैंसी टर्म है फ्रेम ऑफ रेफरेंस। और बाकी अगर देखना चाहें, अगर हम उस मोशन को या रेस्ट को क्वांटिफाई करना चाहें, यानी हम उसको एक वैल्यू देना चाहें कि कितना मोशन हुआ, कितने मीटर हुआ, कितने सेंटीमीटर हुआ, या फिर किस डायरेक्शन में हुआ, तो हम यूज करते हैं फिर एक जनरल जो हमने पढ़ा हुआ था कि एक्स वाई और जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम, इसी को बोलते हैं कार्टेशियन, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो ये होता है X Y Z coordinate system, ठीक है। इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में पोजीशन वेक्टर आपको पता ही है कि फॉर पॉइंट पी अगर एक्स वाई जेड उसके कोऑर्डिनेट्स हैं तो ऐसा वेक्टर आर वेक्टर जनरली बोलते हैं, वो उस पॉइंट पी की position with respect to origin बताता है जीरो जीरो जीरो। तो आपको जिस जो भी चीज आपको रेफरेंस ऑफ फ्रेम रखनी है, यानी फ्रेम ऑफ रेफरेंस रखनी है, वो क्या करोगे, इस कोऑर्डिनेट सिस्टम के जीरो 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 पे इमेजिन कर लो। सपोज करो जो ट्री था अगर वो हमारा फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस था तो वो ज़ीरो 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 पे आ गया। फिर बस इधर कहीं मूव कर रही है एक एक्सिस में, क्योंकि motion in one one D पढ़ रहे हैं तो एक्स एक्सिस में मोशन आ रहा है तो फिर हम बता सकते हैं कि सर कितने टाइम में कितने सेंटीमीटर या मीटर गई तो हम उसको क्वांटिफाई कर पाए। तो जो हमें फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस रखना है, हम लोग क्या करने वाले हैं, उस फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस उस चीज़ को उठाएँगे और इस कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के ज़ीरो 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 के ऊपर रख देंगे। उस जो भी ऑब्जेक्ट है। अब ये ट्री के रिस्पेक्ट में देख रहे हो तो ट्री ग्राउंड के रिस्पेक्ट में देख रहे हो तो यहाँ ग्राउंड आ जाएगा, ठीक है। अगर बॉय के रिस्पेक्ट में देख रहे हो तो यहाँ पे वो लड़का आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ये समझ आया, ठीक है। वही फैंसी टर्म था उसी चीज़ के लिए, इसी को बोल दिया फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस, जिसके रिस्पेक्ट में चीज़ को देख रहे हैं, ठीक है। अब हमारे पास मोशन है, वो कितने टाइप का हो सकता है, टाइप्स ऑफ़ मोशन। कुछ नहीं, सिंपल सिंपल है। अगर स्ट्रेट लाइन के अलोंग है, एक सीधी रेखा के अलोंग है, तो उसको बोल देंगे it is motion in one D या फिर motion in a straight line. दूसरी बात करते हैं टू डी। अगर टू डी में मोशन है, यानी कि जहाँ पे एक्स एक्सिस भी इन्वॉल्व है और वाई एक्सिस भी इन्वॉल्व है, तो मान लो एक एग्जांपल, इसका क्लासिकल एग्जांपल क्या है बेटा, पढ़ा होगा आपने, इससे समझ आ गया होगा कि थीटा एंगल पे किसी चीज को प्रोजेक्ट करे तो क्या बोलते हैं उसको,
प्रोजेक्टाइल।
प्रोजेक्टाइल।
प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। जब टू डी स्टार्ट होगा यानी मोशन इन प्लेन की बात करेंगे तो हम बात कर लेंगे फिर दो एक्सिस का इन्वॉल्वमेंट, प्रोजेक्टाइल मोशन। कुछ एग्जांपल्स इसमें आएँगे, जैसे आपने पढ़े होंगे रेन अम्ब्रेला प्रॉब्लम, कि अम्ब्रेला पकड़ें कितने एंगल पे कि रेन से हम भीगे नहीं। दूसरा प्रॉब्लम होता है कि एक लड़का है, उसको तैर के एक रिवर क्रॉस करनी है, मैन रिवर प्रॉब्लम्स आते हैं। उसमें क्या होगा कि जैसे जैसे आप रिवर को क्रॉस करोगे तो कितने एंगल पे जाओगे तो शॉर्टेस्ट टाइम में पहुँच गए, कितने एंगल पे जाओगे तो मिनिमम एफर्ट में पहुँच गए, कितने एंगल पे जाओगे तो मिनिमम उसमें क्या कहते हैं, मिनिमम आपको ट्रेवल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब चीजें वहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो ये आ गया part of two D motion. फिर थ्री डी मोशन, अगर जनरल मोशन की बात करनी, जनरल की भाई ना तो टू डी है ना वन डी है, कोई भी रैंडम मोशन है, तो that is general part of three D motion. इसी को जनरल मोशन भी बोल सकते हैं, यानी एक मोशन के ऊपर दूसरा सुपर इम्पोज्ड हो, क्या हो सकता है भाई, आप एक आप अर्थ पे हो, अर्थ रोटेशन कर रही है, यहाँ आप बैठे हुए हो अर्थ के ऊपर, और अर्थ फिर रेवोल्यूशन भी कर रही है सन के अराउंड, तो यहाँ पे आप फिर क्या हुआ, एक मोशन के ऊपर दूसरा मोशन, वो भी थ्री डी में, तो सारे सुपर इम्पोज्ड होके क्या हो गया, थ्री डी मोशन बोल दोगे उसको, या फिर in general terms general motion की कोई स्पेशल टाइप ऑफ मोशन नहीं है, यहाँ पे सीधी सीधी बात है जनरल मोशन की, ठीक। तो ये हो सकते हैं हमारे पास टाइप ऑफ मोशन। अब इसके बाद एक चीज और देखेंगे, फिर आज की क्लास को समाप्त कर देंगे, ठीक है। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, बताओ आप लोग बताओ कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, फिर मैं बताऊँगा।
What is distance and what is क्या बेटा?
sir कितने बजे तक होगी क्लास? सर कितने बजे तक होगी?
क्लास दस बजे तक, दस बज के दस मिनट तक।
Sir actual path travel by on a body.
ज़्यादा पढ़ना है तो ज़्यादा पढ़ा सकते हैं, अभी कोई दिक्कत नहीं है, अपने पास टाइम है। अगर आपको ज़्यादा पढ़ना है तो हम ज़्यादा पढ़ा देंगे। हम्म। Distance is actual path travel by an particle, ठीक है, आ पार्टिकल आएगा बेटा, distance travelled by a particle, ठीक है। डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, बोलो भाई बोलो, अनम्यूट करके बोल दो ना, इतना टाइप कर ले रहे हो तुम, अनम्यूट करो फिर बोलो। Distance is,
The distance is the actual path traveled by the particle and distance is the traveled by the particle.
हाँ, displacement, displacement, displacement is the shortest length travelled by a particle, ठीक है, पार्टिकल बोल लो या फिर ऑब्जेक्ट बोल लो। वैसे तो इनकी बात सही है कि हमारी जो मोशन, लॉज ऑफ मोशन है वो पार्टिकल के लिए डिफाइन होते हैं, फिर हम उन लोगों को, फिर हम क्या करते हैं, हम सेंटर ऑफ मास को मान लेते हैं कि पार्टिकल है और फिर उस पर सारे लॉज अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। वैसे तो सारे के सारे लॉ क्या है, पार्टिकल के लिए डिफाइंड है। चलो ठीक है, तो बताऊँ मैं ही बता दूँ। सोनम बेटा डाउट है, सानिया कुमारी डाउट है तो बताओ, हैंड रेज किया हुआ है आपने,
No sir.
ठीक है। तो अभी तक में किसी को कोई डाउट है? रिजिड बॉडी क्या होती है सर, मोशन पैरामीटर क्या होते हैं सर, ये सब क्या होता है, फोर्स क्या होता है, अनबैलेंस्ड फोर्स क्या होता है?
No sir.
हाँ बोलो। महक डाउट था बेटा आपको?
No sir.
ठीक है ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की। जैसे आप लोगों ने बताया कि distance is the length of actual path travelled. जब आप कोई भी मोशन करते हो तो कुछ रैंडम पाथ यूज करोगे, जैसे मैंने अभी ड्रॉ किया, तो हिलते डुलते गए आप कहाँ से, स्कूल से घर की तरफ, स्कूल से घर गए हिलते डुलते, तो जो आपने एक्चुअल लेंथ ट्रेवल करी पाथ की, या फिर जो आपने रास्ता लिया जो ट्रेवल किया, उस पर आप एक धागा ले जाओ, धागा बिछाते चले जाओ, धागे को सीधा करो, उसकी लेंथ मेजर कर लो, that is nothing but length of actual path travelled. तो वही हुआ क्या, डिस्टेंस। डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट हुआ कि सीधी सीधी रेखा लो, स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ था, स्कूल था, फाइनल पॉइंट क्या है, होम, तो इनके बीच में स्ट्रेट बिल्कुल ज्वाइन कर दो ऐसे। तो एक ऐसा वेक्टर जो इनिशियल और फाइनल पॉइंट को जोड़े, इनिशियल और फाइनल पोजीशन को जोड़े, that is nothing but displacement vector, ठीक है। अब ये तो हो गई मोटी मोटी बात, अब ध्यान से समझो, सब समझाऊँगा मैं।
पहला डेफिनेशन देखो, distance covered by a body is the total length of actual path covered in travelling from initial to final position. It is known as distance covered by the body and it is a scalar quantity. Distance travelled क्या है? लेंथ ऑफ एक्चुअल पाथ, ठीक है, लेंथ ऑफ एक्चुअल पाथ उसी को बोल रहे हैं distance. Length of actual path को बोल रहे हैं डिस्टेंस। कहाँ तक का? इनिशियल से फाइनल पोजीशन के बीच में जो लेंथ ऑफ पाथ है वो है डिस्टेंस। दूसरा, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर का मतलब क्या होता है कि जिसमें डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं है, इट हैज ओनली मैग्नीट्यूड। तो ये हमने क्या किया, हमने बाय डेफिनेशन इसको ऐसा रखा कि लेंथ ऑफ एक्चुअल पाथ के बराबर है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में जो लेंथ ऑफ एक्चुअल पाथ है उसके बराबर है, और ये एक स्केलर क्वांटिटी है, इसको मैं बोलूंगा डिस्टेंस। इसके जस्ट अपोजिट क्या है? डिस्प्लेसमेंट। जस्ट अपोजिट नहीं, इसी से मिलता जुलता। The distance between final and initial position of object is called displacement. कि फाइनल और इनिशियल पोजीशन के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है उसको बोलूंगा डिस्प्लेसमेंट। और ये क्या है? ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ऐसा वेक्टर जो फाइनल पोजीशन को जोड़े इनिशियल पोजीशन से, यानी कि जिसका टेल हो इनिशियल पोजीशन पे आई पे और फाइनल पोजीशन एफ पे हो उसका हेड। तो ऐसा वेक्टर जो ऐसे इनिशियल और फाइनल पोजीशन को जोड़े, that is called as displacement vector. Generally हम इसको एस से डिनोट करते हैं, एस से, ठीक है। तो ये मेरा हो गया डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। अब देखो आपको मैं बोलूं कि मान लो आप अपने घर से जा रहे हो अपने स्कूल में, ठीक है, अपने घर से अपने स्कूल में गए, तो ये आपके बीच में एक पहाड़ है, एक हिल है, ठीक है, यहाँ पे आपका होम है, इधर आपका स्कूल है। अब आप जाते हो ये रास्ता लेके, ठीक है, आपको पहाड़ क्रॉस करना है, बिल्कुल चिपकते चिपकते पहाड़ के ऊपर ऐसे गए, बिल्कुल शॉर्टेस्ट दूरी तय करी आपने और फिर आप अपने पहुंच गए स्कूल में। तो ये डिस्प्लेसमेंट है या डिस्टेंस?
Dis-
डिस्टेंस है या डिस्प्लेसमेंट है?
sir distance.
डिस्टेंस है, ठीक है, ये डिस्टेंस है, ठीक है, आपको लगता है ये डिस्टेंस है।
Distance.
क्या ये लेंथ ऑफ एक्चुअल पाथ है? भाई जहां से मैं चला उसी पाथ पे मैं चलता जा रहा हूँ, तो उस, उसकी, उसकी टोटल लेंथ के बराबर आएगा अगर मैं इसको मेजर कर लूं, तो ये लेंथ ऑफ एक्चुअल पाथ है, इसीलिए मैं इसको बोलूंगा डिस्टेंस।
Distance.
और शॉर्टेस्ट दूरी, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस या शॉर्टेस्ट दूरी वो होगा डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट कैसे बनाऊं फिर बताओ?
सर होम से स्कूल नीचे से।
होम, होम से स्कूल सीधा लाइन खींच दूं ऐसे, ये Final
Yes.
Yes, sir.
Position मेरा स्कूल था और इनिशियल मेरा होम है। तो इन दोनों को मैंने जोड़ दिया एक सीधी रेखा से, जो पहाड़ को चीरते हुए चली गई। तो मेरा कंसेप्ट ये था कि बीच में चाहे जो मर्ज़ी ऑब्जेक्ट आए, जो कुछ भी आए just we are concerned about the geometrical aspects of the vector हमें सिर्फ़ ज्योमेट्रिकल एस्पेक्ट देखना है। हमें ये नहीं देखना कि बीच में कोई ऑब्जेक्ट आ गया तो ये वेक्टर ऐसे चला जाएगा। नहीं, ऐसे कुछ नहीं होगा। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर का मतलब है शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट मतलब हर टाइम शॉर्टेस्ट होगा। क्योंकि कुछ बच्चों को ये डाउट हो जाता है कि सर ये शॉर्टेस्ट तो फिर ऐसे हो जाएगा, पहाड़ के बीच में से कैसे जाएगा? बीच में जो मर्ज़ी जो चीज़ आए, कोई मतलब नहीं है। डिस्प्लेसमेंट is nothing displacement को कोई लेना देना नहीं है इन सब चीज़ों से। डिस्प्लेसमेंट का मतलब है कि सीधा वेक्टर उठाओ और फाइनल पोजीशन से जोड़ दो। इसी वेक्टर की लेंथ है, वो क्या डिफाइन करेगी? डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड ठीक है? और इसी वेक्टर की डायरेक्शन टेल से हेड की तरफ़ वो डिफाइन करेगा डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन ठीक? चलो भाई, अब यहाँ पे देखो डिस्टेंस क्या है? जब ये बच्चा ज़ीरो से स्टार्ट हुआ, ये गया राइट साइड में, कहाँ पे? पहले सिक्स मीटर पे जा रहा है, देखो सिक्स मीटर पे रुकेगा, फिर सिक्स मीटर से स्टार्ट होकर टू मीटर पे आके वापस रुक जाता है। तो इसने डिस्टेंस ट्रेवल्ड क्या किया? Length of actual path. Length of actual path क्या है भाई? ज़ीरो से सिक्स पे गया तो कितना ट्रेवल किया? सिक्स मीटर। और सिक्स मीटर से चल के फिर टू मीटर पे वापस आया तो उसका क्या हुआ? चार मीटर ये हो गया। तो आप दोनों को जोड़ दोगे सिक्स मीटर और फोर मीटर को तो टोटल डिस्टेंस यानी कि लेंथ ऑफ़ एक्चुअल पाथ क्या आएगा? टेन मीटर आ जाएगा। और वहीं डिस्प्लेसमेंट की बात करें, पहले ज़ीरो से चल के गए भाई साहब टेन मीटर पे, सिक्स मीटर पे, और फिर सिक्स से वापस आ गए टू पे तो ओवरऑल डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? इनिशियल पॉइंट था ज़ीरो, फाइनल क्या हुआ? टू, तो डिस्प्लेसमेंट सिर्फ़ ये हुआ दो मीटर के बराबर। तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ? दो मीटर। देखो किस डायरेक्शन में, यहाँ पे डायरेक्शन भी मैटर करती है कि राइट साइड में, इनिशियल से राइट साइड में डिस्प्लेस किया दो मीटर फाइनल तक पहुँचा, और यहाँ पे लेंथ ऑफ़ एक्चुअल पाथ, तो ये आपको यहाँ से समझ आ रहा है, ठीक है। एक्स्ट्रा क्लास कब से लेनी है? आज तो नहीं ले रहे बेटा, देखते हैं जब एक बार ये टाइम सेट हो जाएगा तो इसी में बढ़ा लेंगे पंद्रह पंद्रह मिनट का टाइम, ठीक है। अब देखो ये है, ठीक, यहाँ पे इसको बॉल को देखो, ये एक बॉल है जो पहले ए से स्टार्ट हुई बी पे चली गई, फिर बी से स्टार्ट होके सी पे आ गई, तो फाइनल पोजीशन इस बॉल की है पॉइंट सी। तो इस बॉल ने क्या मोशन किया, पहले ए से बी की तरफ़ गई, फिर बी पे जाने के बाद बी से सी की तरफ़ आई। तो अगर इसी को मेरे को लिखना है कि डिस्टेंस कवर्ड क्या है और डिस्प्लेसमेंट क्या है, तो डिस्प्लेसमेंट तो मुझे नजर आ रहा है कि एक वेक्टर है ए से बी की तरफ़ गया तो ए बी, और बी से सी की तरफ़ आया तो बी सी।
तो अगर मुझे लिखना है total displacement of this ball, वो क्या आएगा? ये ब्लू कलर का वेक्टर जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ए से सी की तरफ, ऐसा वेक्टर जो इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन को जोड़ दे, यानी वेक्टर ए सी, वो आएगा क्या? इसका डिस्प्लेसमेंट। क्यों? A was initial position and C is final position. तो जहां जहां मर्जी घूम के आए दुनिया संसार में, उससे कोई मतलब नहीं है। We are only concerned about initial and final position. जो इनिशियल पोजीशन क्या है बेटा? Point A and final position is point C. तो मुझे सिर्फ इसी के बारे में कंसर्न रहना है। तो देखो point A and point C, इसको मैं लिख देता हूं कि displacement vector is nothing but sum of all the displacements. पहला डिस्प्लेसमेंट ए बी था, ए से बी की तरफ, फिर बी से सी की तरफ आया, इन दोनों को मैंने जोड़ दिया और उसको उनका जब वेक्टर सम किया तो मुझे मिल गया ओवरऑल डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, और वही क्या है? वेक्टर ए सी। अगर ट्रायंगल लॉ भी फील करोगे तो क्या है, अपोजिट ऑर्डर में जो वेक्टर पूरा कर दे उसको ट्रायंगल को, ये जीरो एरिया का ट्रायंगल है, मान लो स्ट्रेट लाइन पे एक इधर आया एक इधर आया, तो ये क्या है, ट्रायंगल लॉ के हिसाब से भी देखोगे या वैसे भी आपको पता ही है कि एसी क्या है, इन दोनों का वेक्टर सम है, ए बी और बी सी का। तो ये क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट फाइनल और इनिशियल पोजीशन के बीच में। दूसरा डिस्टेंस, डिस्टेंस का वर्ड क्या होगा, length of actual path travelled. तो ए बी वेक्टर है उसका लेंथ क्या होगा, that is magnitude of A B, उसी को मैं बोलूंगा magnitude of A B. Magnitude of A B क्या होगा, length of actual path travel. ऐसा वेक्टर ए बी था उसका मैग्नीट्यूड यानी उसको मोड में डाल दूं तो लेंथ आएगी, तो इस हिसाब से देखो यहाँ पे डिस्टेंस कवर्ड क्या हुआ, ए बी का मैग्नीट्यूड प्लस बी सी का मैग्नीट्यूड। क्यों, पहले ए से बी गई तो कुछ उसने डिस्टेंस ट्रेवल किया, that is given by magnitude of vector A B. फिर बी से सी आई तो that is given by magnitude of vector B C. इन दोनों को जोड़ दिया तो मेरे पास आ गया magnitude of A B plus magnitude of B C. This is nothing but length of actual path travelled by the ball. जैसे जैसे बॉल ने जो पाथ ट्रेवल किया ए से बी और बी से सी की तरफ आने में, तो that is A B plus B C. ठीक, तो ये मुझे मिला डिस्टेंस कवर्ड। तो ये लिखने का तरीका आपको पता चल गया कि अगर मुझे लेंथ के डिस्टेंस के बारे में लिखना है तो I am only concerned about magnitude of the vector. अगर मुझे डिस्प्लेसमेंट के बारे में भी लिखना है तो then I will simply add the respective displacement vectors, उन सबको मैं जोड़ दूंगा तो जो फाइनल डिस्प्लेसमेंट है वो आ जाएगी। अब समझ आया? जिनको डाउट है इतने में पूछ लो। ठीक है, तो अब देखते हैं, ये आपको समझ आ गया। इसके बाद आता है पोजीशन वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। ये वही दोनों स्लाइड्स है जो हमने कहा देखी थी वेक्टर्स में। पोजीशन वेक्टर क्या होता है, एक ऐसा वेक्टर जिसको हम जनरली आर वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं, जो हमारा पॉइंट पी की position with respect to origin zero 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 दिखाता है। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखें तो आर को लिखते हैं X I cap Y J cap Z K cap, और क्योंकि हम मोशन इन वन डी में डील कर रहे हैं तो हम हमारे पास जो पोजीशन वेक्टर है वो इस तरीके का आ सकता है, या तो सिर्फ एक्स एक्स के अलोंग या फिर वाई के अलोंग या फिर जेड के अलोंग है ना? के कैप है ना? या फिर किसी भी रैंडम डायरेक्शन एन कैप के अलोंग जैसे हमने क्रॉस प्रोडक्ट में देखा था कि आर ऐसा भी हो सकता है। किसका? सम वेक्टर मान लो कुछ भी मैग्नीट्यूड है एन ही बोल देते हैं और एन टाइम्स एन कैप ठीक है? कोई भी रैंडम डायरेक्शन एन कैप उसमें भी हो सकता है, पर एक ही कि, किसी एक ही डायरेक्शन में होगा क्योंकि हम यहाँ पे वन डी के बारे में बात कर रहे हैं तो वन डी के लिए ऐसा हो जाएगा। फिर बात आती है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या था? किसी पॉइंट पी की पोजीशन दिखा रहा है with respect point P two की पोजीशन दिखा रहा है with respect to point P one कोई पॉइंट पी वन है उसके रिस्पेक्ट में दिखा रहा है पॉइंट पी टू की पोजीशन, ऐसे वेक्टर को मैं बोल रहा हूँ डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, ठीक। और वही वेक्टर क्या है? वेक्टर एस देखो इसको लिखने का नजरिया हमने देखा था कि फाइनल पोजीशन वेक्टर में से इनिशियल वाला माइनस कर दो R two minus R one और इसको कंपोनेंट वाइज देख रहे हैं तो x two minus x one i cap y two minus y one j cap z two minus z one k cap ऐसा करने से हमें मिल गया क्या? डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, कि हमने एक ऑब्जेक्ट को पॉइंट पी वन से डिस्प्लेस किया पॉइंट पी टू पर ले आए तो कितना उसमें डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आया, वही है फाइनल वालों में से इनिशियल वाले माइनस कर दो कंपोनेंट वाइज, यही वेक्टर था। अब यहाँ पे भी वही होगा कि अगर वन डी में बात करें तो सिर्फ ऐसा होगा x two minus x one i cap, या फिर जनरल टर्म्स में बात करें तो ऐसा होगा कि N two minus N one N cap. तो एन कैप क्या है? एन कोई भी रैंडम डायरेक्शन, वो एक्स भी हो सकती है, वाई भी हो सकती है, जेड भी हो सकती है, या किसी एक पर्टिकुलर स्ट्रेट लाइन के अलोंग कोई भी रैंडम डायरेक्शन हो सकती है, ठीक है। अब ये समझ आ गया सबको? एक बार ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो फिर चलते हैं। एक बार ये देख लो, बस ये क्वेश्चन देख लो, कल कराऊंगा इसको मैं।
Yes sir.
Map पे जब हम डायरेक्शंस लेते हैं तो अगर कुछ नहीं दिया हो तो नॉर्थ लेते हैं ऊपर, ठीक है। अगर नॉर्थ ऊपर हुआ तो साउथ नीचे हो जाएगा। फिर फील करो, आपने ये तो देखा होगा ना कि अगर आप if you are facing in the east direction तो लेफ्ट हैंड के ऊपर क्या होता है, नॉर्थ होता है, और राइट हैंड पे क्या होता है, साउथ होता है। तो उस हिसाब से अपने आप को खड़ा हुआ महसूस करो कि left hand is pointing in the north direction ऊपर, तो फिर आपका चेहरा इधर होगा कहीं, तो ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। एक बार ये क्वेश्चन देख लो तो थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाएगा कल के लिए।
एक लड़का है starts from home walks for 500 metre 500 500 metre करता है साउथ की तरफ़ मोशन फिर 400 मीटर करता है वेस्ट की तरफ़, फिर जहाँ पहुँच गया वहीं से 200 मीटर जाएगा नॉर्थ की तरफ़। तो पूछ रहे हैं फिर वो इतना चलने के बाद स्कूल में पहुँच गया। तो अगर ड्रॉ करने लगे, मान लो ये पॉइंट एच मान लेते हैं, होम है, होम बोल देते हैं इसको। यहाँ से स्टार्ट किया इन्होंने मोशन किधर? 500 मीटर ड्यू साउथ साउथ की तरफ़। साउथ का है बेटा, हमने नीचे इमेजिन किया है। तो ये नीचे वाला जो मोशन है, इसको बोलेंगे साउथ की तरफ़ 500 मीटर। ठीक, फिर जहाँ पहुँच गए वहीं से चले 400 मीटर ड्यू वेस्ट। तो वेस्ट मेरा किधर है? West is in left hand side, है ना? तो लेफ़्ट हैंड साइड में जा रहे हैं ये, लेफ़्ट हैंड साइड में जा रहे हैं कितना? 400 मीटर्स। फिर जहाँ पहुँच गए वहीं से नॉर्थ की तरफ़ 200 metre, due north 200 metre due north, तो 200 मीटर ऊपर डायरेक्शन, क्योंकि नॉर्थ हमने ऊपर एज्यूम किया है, तो ये 200 मीटर चल गए। ये सब चलने के बाद पहुँचे ऐसे पॉइंट पे जिसको हम बोलेंगे एस। एस मतलब स्कूल। तो ये इसका मोशन हो गया, एच से चले और एस पे पहुँच गए। तो अब length of actual path travelled will be given by distance, की डिस्टेंस कितना है, लेंथ ऑफ़ एक्चुअल पाथ। वो तो सीधा दिख रहा है हमें, लेंथ ऑफ़ एक्चुअल पाथ क्या आ रहा है बताओ भाई। लेंथ ऑफ़ एक्चुअल पाथ जितना वो चला है वही है लेंथ ऑफ़ एक्चुअल पाथ। कितना चला है टोटल? पहले 500 चला, फिर 400 चला, फिर 200 चला, सबको जोड़ दो 1100 मीटर।
Eleven hundred meter.
कितने बच्चों का को समझ आ रहा है कि 1100 metre is the length of actual path travelled. पहले 500 चला, फिर 400 चला, फिर 200, तो 500 प्लस 400 900, 900 प्लस 200 1100। ठीक है, ये तो हमें आ गया डिस्टेंस ट्रेवल्ड। अब घर पे अटेम्प्ट करना है तो इसके लिए मैं हिंट दे देता हूँ कि ऐसा वेक्टर जो इनिशियल से फाइनल को जोड़े, तो इनिशियल पोजीशन क्या थी, होम थी, और फाइनल क्या है, स्कूल। तो ऐसा वेक्टर जो एच से एच को एच से एस को जोड़ रहा है वही बोल रहा है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो इस वेक्टर को निकाल लो तो हमें मिल जाएगा डिस्प्लेसमेंट। अब वेक्टर में दो चीज होती है, एक तो उसका मैग्नीट्यूड यानी कि लेंथ ऑफ़ दिस वेक्टर, ये आपको लेंथ निकालनी है। दूसरा उसका एंगल थीटा। तो थीटा और एंगल यानी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड पता चल जाए तो हमें पूरे के पूरे वेक्टर के बारे में पता चल जाएगा। तो देख लो लेंथ निकालना है और थीटा निकालना है, ये सब लोग आप निकालना घर पे, और बाद में इसको मैं कल वाली क्लास में समझाऊँगा, फिर कल स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अभी आज तक अभी तक किसी को डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो ये फिर कल करेंगे क्योंकि इसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा, सबको समझाना है ना। जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं क्लास में उनको तो अभी समझ आ जाएगा, बट मेरे को मेरा टारगेट है कि सबको समझ आए अभी के लिए, ताकि आने वाले न्यूमेरिकल्स में दिक्कत ना आए बच्चों। ठीक है, तो अभी बताओ कि अभी के लिए डाउट है तो पूछ लो।